इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो हम देख रहे हैं guar गम का दिसंबर वायदा ग्यारह हज़ार एक सौ उनहत्तर पर कारोबार कर रहा है, साढ़े पाँच फीसदी का निचला सर्किट है। और guarseed का दिसंबर वायदा छः हज़ार सत्तर पर कारोबार कर रहा है, साढ़े तीन फीसदी की गिरावट के साथ। हम देख रहे हैं कि guar गम और guarseed एक बार फिर से एक अच्छी रैली के बाद एक बार फिर से गिरावट के साथ कारोबार करते नजर आ रहे हैं। और guar गम guarseed की कीमतों में जो गिरावट का जो माहौल है अब ये धीरे-धीरे और गहराता जा रहा है। दरअसल ग्वार की कीमतों में ग्वार की कीमतों में जो तेज़ी बनती नज़र आई थी एकदम से, वो इतनी फंडामेंटल्स के बनते नज़र नहीं आई थी जितनी स्पेकुलेशन के चलते ब-, बनती नज़र आई थी। ग्वार की कीमत, ग्वार में हवाबाजी ज़्यादा देखने को मिली थी कि ग्वार के जो फंडामेंटल्स हैं मजबूत हैं और बुआई का जो रकबा है घटा है। ऐसा है कि प्रोडक्शन इस बार कम रह सकता है ग्वार का और इंडस्ट्रियल डिमांड भी ठीक-ठाक देखने को मिली थी, लेकिन वो उस अनुपात में भी नहीं थी, उस रेशियो में भी नहीं थी कि ग्वार की कीमतों में इतनी शानदार और इतनी अच्छी तेज़ी निकल के सामने आए, जिसकी वजह से हमने ग्वार की कीमतों को तेरह तेरह हज़ार तक जाते हुए देखा था। लेकिन अब देख रहे हैं कि स्पेकुलेशन थोड़ा कम हुआ है और जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों में अभी एक बार फिर से निचले सर्किट लगते नज़र आ रहे हैं और अभी भी ऐसा देखने को मिल सकता है कि ग्वार की कीमतों में सट्टेबाजी बढ़े और जो कीमतें एक बार फिर से तेज़ी की ओर अग्रसर हों। तो ग्वार के कारोबारियों को काफ़ी ज़्यादा सोच समझ के चलने की ज़रूरत है, क्योंकि ग्वार एक ऐसी कमोडिटी है जो ख़राब नहीं होती है, सालों साल तक लोग इसे स्टॉक करके रखते हैं, होल्ड करके चलते हैं। क्योंकि पहले भी हमने देखा है साल 2012-13 में कि ग्वार की कीमतों में के क्या रेट्स मिल, कि ग्वार की क्या रेट्स मिलते नज़र आए थे, ग्वार ने, ग्वार में कितनी अच्छी चांद, चांदी देखने को मिली थी। लेकिन अब ग्वार की जो कीमतें हैं ऊपरी स्तर से गिरावट के साथ कारोबार करती नज़र आ रही हैं। तो ग्वार के जो ट्रेडर्स हैं और जो कारोबारी हैं उनको काफ़ी ज़्यादा संभल के चलने की ज़रूरत है। आपको बता दें कि इस बार ग्वार का जो उत्पादन है पिछले साल के मुकाबले लगभग आधा रह सकता है। और दूसरा, एनसीडीएक्स ने ग्वार का जो मार्जिन है वो बढ़ा दिया था, जो एडिशनल मार्जिन अगस्त में पाँच फीसदी लगाया था, और अब एनसीडीएक्स ने एक बार फिर से ग्वार पर मार्जिन बढ़ा दिया है, एडिशनल मार्जिन, ई, ई ए एस एम बढ़ा दिया है, जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों में एक गिरावट वाला माहौल देखने को मिला है। तो ओवरऑल रुझान अभी ग्वार की कीमतों में ऐसा ही बना रहेगा, कभी ऊपरा सर्किट, कभी ऊपरी सर्किट तो कभी निचले सर्किट ग्वार की कीमतों में देखने को मिलते रहेंगे।
और हमने बीच में भी देखा था कि जो crude के जो भाव लगातार बढ़ रहे थे, crude की कीमतों में ज़्यादा भाव बढ़ने की वजह से ग्वार की कीमतों में भी एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी। लेकिन एक सोचने वाली बात यह भी है कि अगर जनवरी 2021 से अब तक ग्वार की कीमतों में तेज़ी की ओर नज़र डालें तो 100 फीसदी से ऊपर की तेज़ी ग्वार दिखा चुका है। और अगर किसी भी इंडस्ट्री के लिए किसी भी प्रोडक्ट या किसी भी रॉ मटेरियल की जो कीमतें हैं वो ज़्यादा बढ़ जाती है तो वो उसके ऑल्टरनेटिव्स की ओर ज़्यादा बढ़ती है। और हमने ये भी देखा है कि ऑल्टरनेटिव्स की ओर बढ़ती है और markets के अंदर ग्वार के जो ऑल्टरनेटिव्स हैं वो सस्ती दरों पर मौजूद हैं, जिसकी वजह से ऐसा हो सकता है कि जो इंडस्ट्रियल डिमांड है ग्वार की जगह उसके ऑल्टरनेटिव्स पर शिफ्ट होती नज़र आए, जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों में कुछ और नरमी भी देखने को मिल सकती है। आपको बता दें, हमारे एक्सपर्ट केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक guar seed में खरीदारी करने या फिर इसका ट्रेंड एक्चुअल में कैसा रह सकता है ये जानने के लिए कम से कम आपको चौवन सौ के लेवल का इंतज़ार करना चाहिए और guar gum में 9500 से 9800 का लेवल का इंतज़ार करना चाहिए, तब जाके इसका जो ट्रेंड है पॉजिटिव रहेगा नेगेटिव रहेगा, तब जाके पता चल सकता है। और ये भी तब, वो भी तब पता चल पाएगा जब इसमें वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपनाई जाएगी। थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए, दामों को निचले स्तर पर आने का इंतज़ार करना चाहिए और उसके बाद फिर वहाँ से markets को देखना चाहिए, फंडामेंटल्स देखने चाहिए कि कैसे बनते नज़र आ रहे हैं, तब वो ग्वार की एक्चुअल कीमत को तय करेंगे। वरना किस दिन छः फीसदी का ऊपरी सर्किट तो उसके दो तीन दिन के बाद ही निचला सर्किट, ऐसे ही वॉलेटिलिटी उठापटक सट्टेबाजी के चलते चलता रहेगा।